Hello friends, A to Z shorthand में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी how to write months name in shorthand, कि आप shorthand में जो Months नेम होते हैं उनको कैसे लिख सकते हैं, वो आज मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए इनको कैसे लिखते हैं। फर्स्ट क्या है, जनवरी। इसको हम ऐसे बनाएंगे, जनवरी, जनवरी, जनवरी। अब क्या आता है, फरवरी, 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 फरवरी। अब आता है मार्च। ये अबव द लाइन बनेगा फर्स्ट प्लेस का, तो हम इसको बनाएंगे मार्च, मार्च, मार्च। अब बनेगा अप्रैल, अप्रैल, अप्रैल। अब आ गया मई। इसको हम क्या बोलेंगे, मई, मई। मई नहीं बोलना इसको, मई बोलेंगे, मई, मई। जून, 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 जून। वो की साउंड आ रही है तो क्रॉस द लाइन जाएगा, जून। अब आ गया जुलाई, जुलाई, उ, जुलाई, जुलाई। अगस्त, देखो इसमें पीछे एस टी की लूप लगेगी, अगस्त, अगस्त। सितंबर, सितंबर, सितंबर। इसमें हेल्पिंग प्रिंसिपल और डबल प्रिंसिपल लगेगा। यहाँ पर तो ये हेल्पिंग प्रिंसिपल लग रहा है और यहाँ पर डबल प्रिंसिपल लग रहा। पी में हम टी को रिप्रेजेंट करेंगे और जो ये बाद में आया है एम बी ई आर, इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे डबल प्रिंसिपल से। सितंबर, अक्टूबर, अक्टूबर, अक्टूबर। अब आता है नवंबर। इसको हम ऐसे बनाएंगे, नवंबर, नवंबर। अब आ गया दिसंबर। इसको हम ऐसे बनाएंगे, दिसंबर, इसमें भी डबल प्रिंसिपल लगेगा, दिसंबर, दिसंबर, दिसंबर। तो फ्रेंड्स ये थे Months नेम जो मैंने आपको shorthand में बताया कि इनको हम कैसे लिख सकते थे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये video पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you friends.